हेलो मेरे viewers, welcome to Drija's cakes and cooking classes. आज हम बनाने जा रहे हैं ढाबा style पालक पनीर। यहाँ पे हमने कौन से भी कलर का यूज़ नहीं किया है, फिर भी नेचुरल हरा कलर कैसे लाना है वो ट्रिक भी मैं ये वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए मैंने ली है दो कप बारीक कट की हुए पालक, जिसे आप spinach भी बोल सकते हो। ये spinach को आपको बॉईल करना है पानी में। तो ये जो पानी आपने लिया है वो जब अच्छे से बॉईल हो जाएगा उसके बाद हमें उसमें ऐड करना है बारीक कट किया हुए पालक। और ये पालक को पानी में आपको दो से तीन मिनट तक वहीं पे कुक होने देना है। तो आप देख सकते हो अभी पालक बिल्कुल भी एकदम फ्रेश है। जैसे दो से तीन मिनट हो जाएगा तो वो पालक गल जाएगा, मतलब वो कुक हो जाएगा। तो हमें पता चलता है कि ये स्टेज पे हमारा पालक बिल्कुल भी पक चुका है। तो यहाँ पे मैंने ऊपर से लिड लगा दी है ताकि जो उसकी भाप है, भाप से अच्छे से जल्दी पालक हमारा कुक हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा पालक है, जैसे आप देख सकते हो पहले बिल्कुल एकदम फ्रेश था, अभी ये पक गया है। तो ये स्टेज पे ऐसे आपको ये दिखाई देगा। तो चलिए अब हमें पालक पनीर करना है, तो पनीर को हमें फ्राई करना है, डीप फ्राई। आप इसे फ्राई भी कर सकते हो या विदाउट फ्राई के आप एज इट इज़ पनीर भी यूज़ कर सकते हो। ये रेसिपी मैं आपको पनीर को फ्राई करके यूज़ करके दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में तेल लिया है। अच्छे से गर्म होने के बाद उसमें हमें ऐड करना है बारीक कट किए हुए पनीर। जैसे यहाँ पे मेरी स्टील की कढ़ाई है तो नीचे से पनीर चिपकेगा, तो ये हो सकता है अगर आप नॉन स्टिक यूज़ करते हो तो वहाँ पे आप अच्छे से पनीर को फ्राई कर सकते हो। तो आप देख सकते हो पनीर मेरा अभी फ्राई होने लगा है। हल्का सा ब्राउन कलर आने तक आपको उसे ब्राउन फ्राई करना है। तो देखिए ये पनीर को मैंने फ्राई करके प्लेट पे ले लिया है। उसी तेल में हमें जो ग्रेवी है हमारी पालक पनीर की वो बनानी है। मैंने वही तेल रखा है क्योंकि क्या है उसमें जो हमारा पनीर का जो स्वाद है वो एक्चुअली आ चुका है इसके कारण। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले जीरा ऐड किया है। अब ये बिल्कुल बारीक चॉप किया हुए ओनियन, एक ओनियन को मैंने बारीक कट किया था, वो हमें इसमें ऐड करके अच्छे से सौटे कर लेना है।
उसके बाद मैं ये ऐड कर रही हूँ एक tablespoon ginger garlic paste, अदरक लहसुन की पेस्ट। और पालक पनीर है, जैसे पंजाबी डिश है तो टोमेटो जाएगा ही, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे टोमेटो की प्यूरी ऐड करी है। आप देख सकते हो ये मैंने पालक को जो हमने बॉईल किया था वो पालक, और ये यहाँ पे है हरी मिर्ची। तो ये दोनों को हमें ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल भी कलर ऐड नहीं किया है, नेचुरल पालक का कलर हमें यहाँ पे मिला है। तो जैसे आप उसे बॉईल करते हो पत्ते को, तो उससे जो आपका कलर जो रहता है पालक का वो मेंटेन रहता है। और अगर आप जब बॉईल करते हो उसमें पानी बच जाए कढ़ाई में, तो वही पानी आपको यूज़ करना है, उसे बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। ग्राइंड करते टाइम वो पानी यूज़ कर लेना है आपको। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ धनिया, धनिया पाउडर एक टेबलस्पून, और हल्दी मैंने ऐड की है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ गरम मसाला, हाफ टीएसपी गरम मसाला मैंने इसमें ऐड किया है, सॉरी वन टेबल टीएसपी, एक छोटा चम्मच। और इसे कर लेते थोड़े से सौटे ताकि जो मसाले हैं वो भी अच्छे से पक जाएंगे इसमें। आप ग्रेवी देख सकते हो, एकदम मस्त उसे कंसिस्टेंसी भी आई है ग्रेवी को। और अब एक बॉईल जैसे आ चुका है ग्रेवी को, तो इसमें हम ऐड करेंगे फ्राइड पनीर। जैसे विदाउट फ्राई वाले पनीर भी आप इसमें ले सकते हो। तो ये देखिए यहाँ पे पनीर ऐड करने के बाद चार से पाँच मिनट हमें उसे कुक होने देना है। और लास्टली ऐड करना है नमक, स्वादानुसार नमक ऐड करिए इसमें। और ऊपर से मैं ऐड करूँगी पनीर मसाला, एक बड़ा चम्मच पनीर मसाला इसमें ऐड करना है। बहुत से मसाले अवेलेबल है, आप कौन सा भी पनीर मसाला इसमें ले सकते हो। ऊपर से अगर आप उसमें ऐड करते हो तो उसका अरोमा बहुत मस्त आता है सब्जी को। और देखिए लास्ट में हमें ऐड करना है दो चम्मच घी। घी से क्या होता है, जो स्वाद है वो भी अच्छा आता है और जो सब्जी को ऊपर से ऐसे ऑयली लेयर आती है वो भी हमें मिलती है। तो घी ज़रूर ऐड करिए। और यहाँ पे हमारी पालक पनीर बिल्कुल भी रेडी है। गार्निशिंग के लिए ऊपर से मैंने पनीर को ग्रेट कर लिया है। तो है ना, दिख रही है ना बिल्कुल भी स्वादिष्ट रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। Thank you for watching.